नमस्कार, इस विशेष बुलेटिन में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं आपके साथ भावना नैयर और मेरे साथ है मेरी सहयोगी मनीषा, जो आप तक सांकेतिक भाषा में खबरें प्रस्तुत करेंगी। शुरुआत करते हैं सुबह की सुर्खियों के साथ। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी पोलैंड और यूक्रेन की तीन दिवसीय यात्रा पर होंगे रवाना। यह किसी भी भारतीय प्रधानमंत्री की 45 वर्षों में पोलैंड और 30 वर्षों में यूक्रेन की होगी पहली यात्रा। कोलकाता आरजीकर मेडिकल कॉलेज हिंसा मामले में बड़ी कार्रवाई। ड्यूटी में लापरवाही बरतने पर तीन पुलिस अधिकारी निलंबित। प्रदर्शन कर रहे डॉक्टर्स आज दिल्ली के cbi दफ्तर से स्वास्थ्य मंत्रालय के दफ्तर तक करेंगे मार्च। रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह आज अमेरिका के पांच दिवसीय दौरे पर होंगे रवाना। ऐतिहासिक M Q nine B Predator drone deal पर होगा फोकस। दिसंबर में होगा भारत का ह्यूमन रेटेड गगनयान रॉकेट का पहला परीक्षण। डीडी न्यूज के साथ विशेष बातचीत में इसरो प्रमुख ने अंतरिक्ष मिशन गगनयान की प्रगति की दी जानकारी। बांग्लादेश में शेख हसीना और उनके सहयोगियों के खिलाफ हत्या और अपहरण से जुड़े नौ और मामले दर्ज। शेख हसीना के खिलाफ पहले भी कई मामले हैं दर्ज। गजा संघर्ष विराम के लिए मध्यस्थता को लेकर कतर पहुंचे अमेरिकी विदेश मंत्री एंटनी ब्लिंकन। शांति समझौते पर करेंगे चर्चा। अब खबरें विस्तार से। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आज पोलैंड की दो दिवसीय राजकीय यात्रा पर रवाना होंगे। यह पिछले 45 वर्षों में किसी भारतीय प्रधानमंत्री की पहली पोलैंड यात्रा है। पोलैंड में प्रधानमंत्री मोदी का राजधानी वॉरसो में औपचारिक स्वागत किया जाएगा, जहां पीएम मोदी पोलैंड के राष्ट्रपति आंद्रे सेबेस्टियन डूडा से मुलाकात करेंगे। इसके अलावा पीएम मोदी पोलैंड के प्रधानमंत्री डोनाल्ड टस्क के साथ द्विपक्षीय वार्ता भी करेंगे। पीएम मोदी राजधानी वॉरसो में मोंटी कैसिनो स्मारक का भी दौरा करेंगे और सैनिकों को श्रद्धा सुमन अर्पित करेंगे। साथ ही प्रधानमंत्री मोदी पोलैंड में कोल्हापुर के महाराजा के सम्मान में बने मेमोरियल भी जाएंगे। पीएम मोदी पोलैंड में व्यापार जगत समेत सामाजिक और सांस्कृतिक क्षेत्र से जुड़े महत्वपूर्ण लोगों से भी मिलेंगे। दशकों बाद भारतीय प्रधानमंत्री की पोलैंड की इस यात्रा से दोनों देशों के बीच विभिन्न क्षेत्रों में सहयोग बढ़ने की उम्मीद जताई जा रही है। इस दौरान दोनों देशों के बीच कई अहम समझौतों पर हस्ताक्षर होने की भी उम्मीद है।
इसके अलावा प्रधानमंत्री मोदी पोलैंड में रहने वाले भारतीय समुदाय के लोगों से संवाद भी करेंगे। kolkata police ने आरजीकर मेडिकल कॉलेज एवं अस्पताल में 14 अगस्त की रात हुई तोड़फोड़ के मामले में ड्यूटी में लापरवाही बरतने के आरोप में तीन पुलिस अधिकारियों को निलंबित कर दिया है। इसमें दो सहायक पुलिस आयुक्त और एक इंस्पेक्टर शामिल है। तीनों अधिकारी उस दिन अस्पताल में ड्यूटी पर थे। तोड़फोड़ की घटना तब हुई जब महिलाओं के नेतृत्व में बड़ी संख्या में लोग कोलकाता की सड़कों पर उतरे और उसी अस्पताल की जूनियर डॉक्टर के लिए न्याय की मांग की, जो इस जघन्य बलात्कार और हत्या की शिकार बनी थी। इस घटना के बाद शिकायतें सामने आई कि तोड़फोड़ जानबूझकर की गई ताकि स्वतः स्फूर्त विरोध से ध्यान भटकाया जा सके। शहर के पुलिस अधिकारियों ने तीनों अधिकारियों को निलंबित करने का फैसला ऐसे समय में लिया जब कुछ घंटे पहले ही सुप्रीम कोर्ट ने 15 अगस्त को हुई तोड़फोड़ से निपटने में पुलिस की भूमिका पर गंभीर सवाल उठाए थे। देश भर में कोलकाता में महिला डॉक्टर के रेप और हत्या के मामले में विरोध प्रदर्शन लगातार जारी है। इसी कड़ी में आज आरजीकर अस्पताल के डॉक्टर नई दिल्ली में cbi दफ्तर से लेकर स्वास्थ्य मंत्रालय तक मार्च निकालेंगे। डॉक्टर ये मार्च आज सुबह 11 बजे निकालेंगे। सोमवार को ही दिल्ली एम्स के डॉक्टरों समेत अन्य अस्पतालों के डॉक्टरों ने स्वास्थ्य मंत्रालय के सामने विरोध प्रदर्शन किया था। कोलकाता के बाद महाराष्ट्र के बदलापुर में दो बच्चियों के साथ यौन उत्पीड़न की घटना से पूरा देश गुस्से में है। इसका असर कल बदलापुर रेलवे स्टेशन पर दिखाई दिया, जब यहां प्रदर्शनकारियों ने ट्रेनें रोक दी। घटना के विरोध में लोगों ने करीब 10 घंटे तक रेलवे स्टेशन की पटरियों पर प्रदर्शन किया। हालांकि अब ट्रेन सर्विस बहाल हो चुकी है। इस बीच महाराष्ट्र सरकार ने इस मामले में उच्च स्तरीय जांच के आदेश दिए हैं। आईजी लेवल की महिला अधिकारी आरती सिंह के नेतृत्व में एसआईटी गठित कर दी गई है। सरकार की ओर से कहा गया है कि इस मामले में जल्द जांच पूरी हो ताकि चार्जशीट दाखिल की जा सके। वरिष्ठ वकील उज्जवल निकम सरकार की तरफ से मुकदमा लड़ेंगे। फास्ट ट्रैक में इस केस की सुनवाई होगी, जो तीन महीने में अपना फैसला देगी। आरोपी गिरफ्तार किया जा चुका है। स्कूल मैनेजमेंट ने प्रिंसिपल, क्लास टीचर और एक महिला अटेंडेंट को सस्पेंड कर दिया है। साथ ही एफआईआर देर से दर्ज किए जाने के कारण तीन पुलिसकर्मियों को भी सस्पेंड किया जा चुका है।
त्रिपुरा में पिछले दो दिनों में भारी बारिश के कारण हुए भूस्खलन और डूबने से सात लोगों की मौत हो गई है और दो अन्य लापता हैं। एक प्रेस कॉन्फ्रेंस को संबोधित करते हुए राज्य के राजस्व सचिव ब्रिजेश पांडे ने कहा कि पिछले 48 घंटों में राज्य भर में भारी बारिश के कारण राज्य के विभिन्न हिस्सों में बाढ़ जैसी स्थिति पैदा हो गई है। नदियों के जलस्तर में वृद्धि के कारण बाढ़ का पानी तटबंधों और निचले इलाकों के घरों में घुस गया है। दिल्ली से लौटने के बाद मुख्यमंत्री ने बाढ़ की स्थिति को लेकर समीक्षा बैठक की। बैठक में वर्तमान स्थिति का मूल्यांकन किया गया और बाढ़ के प्रभाव को कम के, करने के लिए कदम उठाए जाएं, इसके लिए भी निर्देश दिए गए। राज्य सरकार ने राज्य भर में एक सौ तिरासी राहत शिविर स्थापित किए हैं। रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह आज पाँच दिवसीय अमेरिका यात्रा पर रवाना होंगे। यह यात्रा रक्षा अधिग्रहण परिषद में हुए संशोधनों के साथ साथ भारत अमेरिका के बीच M Q nine B Predator drone deal के लिए महत्वपूर्ण होगी। इस यात्रा में लंबे समय से इंतजार कर रहे Indo Pacific maritime domain awareness I P M D A पर भी बात की जाएगी। भारतीय रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह 23 अगस्त को अमेरिका के पेंटागन में अपने समकक्ष लॉर्ड ऑस्टिन के साथ बातचीत करेंगे। इस दौरान दोनों देशों के बीच रक्षा सहयोग और आपसी रिश्ते को मजबूत करने पर जोर दिया जाएगा। वहीं डीएसी द्वारा स्वदेशी कर के प्रतीक्षित में संशोधन को मंजूरी दिए जाने पर भी बात होगी। साथ ही 2022 में क्वाड देशों द्वारा की गई घोषणा पर भी बात की जाएगी। भारतीय नौसेना उपग्रह के माध्यम से इंडो पैसिफिक में पारदर्शिता के लिए हाकाई 360 वाणिज्यिक ऑपरेटर के साथ गठजोड़ को लेकर घोषणा की गई थी। बांग्लादेश की अपदस्थ पूर्व प्रधानमंत्री शेख हसीना की मुश्किलें और बढ़ गई हैं। शेख हसीना और उनके सहयोगियों के खिलाफ कम से कम 9 और शिकायतें दर्ज की गई हैं, जिसके बाद उनके खिलाफ 31 केस हो चुके हैं। इसमें 26 हत्या के आरोप, 4 मानवता के खिलाफ अपराध और नरसंहार के साथ ही एक आरोप अपहरण का भी शामिल है। सर्वोच्च न्यायालय के एक वकील ने हसीना और 23 अन्य पर 5 मई 2013 को मोती झील के शपला चत्तर में हेफजत ए इस्लाम रैली के दौरान मानवता के खिलाफ अपराध और नरसंहार करने का आरोप लगाया है। गजा संघर्ष विराम के लिए मध्यस्थता को लेकर अमेरिकी विदेश मंत्री एंटनी ब्लिंकन कतर दौरे पर हैं। दोहा में पत्रकारों से बातचीत के दौरान एंटनी ब्लिंकन ने कहा कि गाजा संघर्ष विराम समझौते को आने वाले दिनों में पूरा किया जाना चाहिए। उन्होंने साथ ही कहा कि अमेरिका, मिस्र और कतर इस समझौते के लिए हमास को मनाने के लिए हर कोशिश करेगा। ब्लिंकन ने कहा कि हमास अगर अमेरिका द्वारा प्रस्तावित संघर्ष विराम पर सहमत हो जाता है तो इसे लागू करने पर भी सहमति ली जाएगी।
साथ ही ब्लिंकन ने कहा कि अमेरिका लंबे समय से कहता रहा है कि वह इजराइल द्वारा गजा पर दीर्घकालिक कब्जे को स्वीकार नहीं करता है। गजा में युद्ध विराम की कोशिशों के बीच इजरायली सेना ने छह और बंधकों के शव बरामद किए हैं। ये हमास द्वारा पिछले वर्ष 7 अक्टूबर को इजराइल पर हमले के दौरान बंधक बनाए गए 250 लोगों में शामिल थे। इसके बाद इजराइल की जवाबी कार्रवाई से गजा युद्ध शुरू हो गया था। माना जा रहा है कि हमास के कब्जे से अब भी 109 बंधक हैं। इजरायली सेना ने कहा कि उसके बलों ने दक्षिणी गजा में रात भर चले ऑपरेशन में शव बरामद किए हैं। यह घटनाक्रम तब हुआ है जब इजराइल और फिलिस्तीनी आतंकवादी समूह के बीच मतभेद कम करने और गजा युद्ध को खत्म करने और बंधकों की सुरक्षित वापसी के उद्देश्य से अमेरिकी विदेश मंत्री एंटनी ब्लिंकन ने मिस्र का दौरा किया है। बोलीवियाई अग्निशामकों ने एक महीने तक चली तबाही के बाद सांता क्रूज क्षेत्र में व्यापक आग पर काबू पाने के लिए काम किया है। आग से घरों, वन्यजीवों को काफी नुकसान पहुँचा है। पूर्वी बोलीविया में जंगल की आग ने ग्रामीणों को निकलने पर मजबूर कर दिया है और वन्य जीव भी मर गए हैं। अधिकारियों ने कहा कि सांता क्रूज, बेनी और पांडो क्षेत्र में आग पर काबू पाने के लिए 500 से अधिक अग्निशामकों को तैनात किया गया है। जानकारी के अनुसार आग ने बोलीविया में 2 मिलियन हेक्टेयर से अधिक क्षेत्र को तबाह कर दिया है। इस बीच सांता क्रूज पर प्राकृतिक संसाधन निदेशालय की जैव विविधता टीम आग से प्रभावित वन्यजीवों को बचाने का काम जारी रखे हुए है। इसी के साथ इस विशेष बुलेटिन में इतना ही। मुझे और मेरी सहयोगी मनीषा के साथ हमारी टीम को फिलहाल के लिए दीजिए अनुमति। देश और दुनिया की खबरों के लिए आप देखते रहिए डीडी न्यूज़। नमस्कार।